हाई अबरीवण आज हम जानेंगे कि हम अपने paint में अपनी eraser के size को कैसे increase कर सकते हैं तो देखिए इसका तरीका सबसे पहले तो simple सा तरीका जो सारे पुछा है पहले आपको shape draw कर लेते हैं इसमें देखिए इसमें color fill कर लेते हैं उसके बाद आप देखिए यहां से हम eraser को जब हम select करेंगे तो यह तो है देखिए छोटा सा size है यह eraser हो रहा है प्लस यहां से हम size एक तो यहां से increase कर सकते हैं जो यहां पर size लिखा हुआ है यहां से आप इसको थोड़ा सा बड़ा कर सकते हैं दूसरा तरीका किया है कि आप keyboard से control के साथ plus वाली button को जब आप press करोगे control plus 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 तो वो size उसका increase हो जाएगा next बट अगर आपके paint में अगर यह नहीं हो रहा size increase तो इसका एक तरीका और क्या है वो देखते हैं यहां पर स्टार्ट बटन पर जाहिए यहां पर जो सर्च का है यहां पर आप सर्च कीजिए on screen keyboard लिक कर जो आप सर्च करेंगे देखिए उप पर आ गया on screen तो इस पर आप क्लिक करेंगे तब देखिए आपके पास ऐसा सा एक खुलके आ जाएगा यहां पर आपको options का एक मिलेगा इस options पर जो आप क्लिक करोगे options बटन पर तो यहां पर आपको turn on numeric keypad मिलेगा इसको आप enable कर दीजे तो जो आप इसको enable कर दोगे यहां से ok कर दो ok हो गया अब देखिए अब अपनी eraser के size यहां पर देखिए अपने keyboard से control button पर press किजिए सिर्फ एक control को press करना है तो यहां पर देखिए आपके screen पर जो keyword बनके आ रहा है इस पर दोनों control press हमारे show होंगे बड़ आपने press एक ही करना है control button प्रेस किया उसके बाद यहां से आपको यह वाली plus button को press करना है जो अपर आपको screen पर show कर रहा है keyboard उसके plus बटन यह जो इदर है नम लॉप के ओपर ठीक है तो यहां से जब हम press करेंगे तो यह देखिए इसका size इंक्रीज होएगा पहले यहां से size को select कर लिते हैं यह हमने select कर लिया आप देखिए यहां से control button प्रेस किजिए और वहां से इ देखेंगे आपके razor का size यह देखिए इंक्रीज होता जा रहा है तो आप जितना यहां पर press करते जाएंगे आपके razor का size बड़ा होता चला जाएगा तो इस तरह से हमी razor के size को increase कर सकते हैं उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आई होगी वीडियो पसंद आई हो तो इसे like और share जरूर कीजिए thank you so much